आपको bollywood एक्ट्रेसेस deepikapadukon के एक ऐसे अनजाने फैक्ट्स और सच्चाइयों के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में शायद आपको पता नहीं होगा। deepikapadukon के कुछ ऐसे राज के बारे में जिसे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। deepikapadukon की एक्टिंग की बात की जाए तो दीपिका बहुत अच्छी एक्टिंग नहीं करती है। दीपिका बहुत ज़्यादा सुंदर है, लेकिन इसके बावजूद पूरे bollywood में इसे ऐसे रिएक्ट किया जाता है जैसे स्वर्ग से उतरी हुई कोई अप्सरा हो। दरअसल ये सर गेम टीआरपी का है, लेकिन आज के इस खास वीडियो में मैं आपको bollywood एक्ट्रेसेस deepikapadukon के ऐसे अनजाने फैक्ट्स, सच्चाइयों के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में शायद आपको पता नहीं होगा। दीपिका को बारहवीं क्लास से ही मॉडलिंग के ऑफर आने लगे थे, इसलिए उसने ने पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी। दीपिका बचपन में सिर्फ बैडमिंटन खेलती थी और इंटर कॉलेज में भी स्टेट लेवल पर काफ़ी बैडमिंटन खेल चुकी है, लेकिन कॉलेज आते आते दीपिका का रुझान मॉडलिंग की, की तरफ होने लगा। मॉडलिंग के साथ दीपिका ने कई टीवी एड में भी काम किया था। साल 2006 में ही दीपिका को अपनी पहले फिल्म ऐश्वर्या मिल गई, जो कि एक कन्नड़ मूवी थी। इसके बाद साल 2007 में विजय माल्या की मेहरबानी से ही bollywood में डेब्यू हो गया। फिल्म का नाम था ओम शांति ओम। पहले फिल्म बड़े लेवल पर सक्सेस साबित हुई तो दीपिका ने विजय माल्या को छोड़कर निहार पांडे से दोस्ती करनी शुरू कर दी। दोनों की मुलाकात एक एक्टिंग स्कूल में हुई थी और दोस्ती के बाद ये दोनों एक दूसरे को डेट करने लग गए। द तकरीबन तीन साल तक रिलेशनशिप में रहने के बाद दीपिका ने निहार पंड्या से ब्रेकअप कर लिया। दीपिका की पहले हिंदी फिल्म हिट हुई तो दीपिका सुपरस्टार बन गई। इसके बाद दीपिका ने और कई बड़े बड़े बजट के फिल्मों में काम किया, जैसे बचना ये हसीनों, Chandni Chowk to China, love Aajkal और हाउसफुल। इसमें बचाना या हसीनों के दौरान दीपिका और रणबीर कपूर एक दूसरे के काफ़ी ज़्यादा करीब आ गए थे और ये दोनों एक दूसरे की प्यार में पड़ गए थे। दीपिका और रणबीर कपूर का प्यार सबसे ज्यादा चर्चित अफेयर्स में, हालांकि इन दोनों का अफेयर भी ज्यादा लंबे समय तक नहीं चला और एक डेढ़ साल के बाद ही दोनों अलग हो गए थे। एस धोनी का, जो कि भारतीय क्रिकेट के पूर्व कप्तान है, एस धोनी और दीपिका के अफेयर की खबरें मीडिया में चल ही रही थी कि तभी खबरें आने लगी कि दीपिका का अफेयर भारतीय क्रिकेट टीम के जो राउंड युवराज सिंह से भी चल रहा है। कुछ रिपोर्ट के आधार पर यह भी कहा जाता है कि दीपिका धोनी और युवराज दोनों को एक ही समय पर एक साथ डेट कर रही थी। उसके बाद दीपिका की लाइफ में रणवीर आए और उनकी नज़दीकियां एक फिल्म के दौरान बढ़ने लगी। दीपिका के तार भिड़े ranveersingh के साथ। ranveersingh के साथ में कई साल रिलेशनशिप में रहने के बाद उन्होंने साल 2018 में शादी कर ली।